साथियों, एक बहुत अच्छी कहावत है, बड़ी अच्छी लगती है, कई जगह लिखा होता है कि उतना ली उतना ही लो थाली में, व्यर्थ न जाए नाली में। ये भोजन के विषय में है कि दुनिया को बहुत सारे हिस्से को भोजन नहीं मिलता और बहुत सारा कुछ बहुत सारा के ट्वेंटी परसेंट ऐसा हिस्सा है दुनिया में जो भोजन को फिफ्टी परसेंट ट्वेंटी परसेंट भोजन जो होता है थाली में वो बेकार जाता है। शादियों में देखो ना कितना भरा रहता है वो सब। तो ये तो बात है हुई कि हम भोजन को व्यर्थ ना जाने दें, लेकिन अधिक मात्रा में भोजन थाली में लेने से एक नुकसान भी होता है कि हम ज़्यादा खा जाते हैं। यहाँ मैं जब बात करूँगा वो एक दूसरी बात है जिसका नाम है टर्म का AUTOPHAGY. AUTOPHAGY का मतलब ये हुआ कि जब हम उपवास में होते हैं या हल्का खाना खाते हैं या कम खाना खाते हैं या कुछ टाइम हम नहीं खाते या जल पे या नींबू पे या हल्का खाना लेते हैं, तो हमारे शरीर की दूसरी सेल्स जो होती हैं वो हमारे शरीर की सेल्स दूसरी सेल्स को खाती हैं। हमारा शरीर ही हमारे शरीर को खाता है। और क्या कौन सा किसको खाता है इसके ऊपर रिसर्च हुई तो पता लगा कि हमारे शरीर की जो हानिकारक सेल्स होती हैं, जो हमें नुकसान करती हैं, बीमार करती हैं, सबसे पहले वो डेड होती हैं और वो जो हेड सेल्स होती हैं वो दूसरी वो डेड होती हैं और वो ख़त्म होती हैं, दूसरी सेल्स के लिए भोजन बनती है। या AUTOPHAGY का मतलब है कि हमारे शरीर के अंदर जो पुरानी जीन्स सेल्स होती हैं वो टूटती है, फिर नई सेल्स का फॉर्मेशन होता है, रिफॉर्मेशन होता है। <clears throat> तो इस तरह से आ, क्या होता है कि इस तरह से हम कोशिश करें कि हल्का खाना खाएं, कम खाएं या उपवास में रहें, तो हमारे साथ जो घटना घटेगी वो AUTOPHAGY की, वो हमारे शरीर को स्वस्थ करती है, ये हीलिंग में काम करती है, स्वस्थ होते हैं इससे। और क्या होता है कि जब हम कई कई बार नहीं खाते या कम खाते हैं, कुछ लोग ये कहते हैं कि हम नहीं खाते तो हमारे जलन हो जाती है, जलन होने लगती है, एसिड बनना शुरू हो जाता है या गैस बनने शुरू हो जाती है। तो वो क्या है उसके बारे में आपको बताऊंगा। उसको हम लोग नेचर में नेचुरोपैथी में बोलते हैं, उसका नाम है हीलिंग क्राइसिस। हीलिंग क्राइसिस का मतलब कि शरीर को ठीक करने के लिए हमारे लीवर से कुछ उभार आते हैं या कुछ लीवर से सिक्रेशंस डेवलप होते हैं, या हमारी इंटेस्टाइन कुछ पार्ट को सिक्रेट करती है और वो सीक्रेट क्या होते हैं, वो सीक्रेट सिक्रेशन जो होता है, स्रवण जो होता है, वो स्वस्थ रखने में सहायक है हमें, इसीलिए उसका नाम रखा हीलिंग क्राइसिस, यानी स्वस्थ करने के लिए उभार। उभार का मतलब कि शरीर से गंदगी बाहर निकल रही है, उसको मैनेज करना ज़रूरी है। पानी पी के, पानी पी के उल्टा करके, एनीमे से शरीर की शुद्ध शुद्ध करके, सफाई करके, तो तब AUTOPHAGY टर्म हमारे लिए बड़ा अच्छा रहेगा। तो AUTOPHAGY को यूज़ करते हैं आजकल मेडिकल में, शरीर को स्वस्थ करने के लिए, ठीक करने के लिए। तो कोशिश करें कि हम उतना ही खाएं जितने खा जितने से हमारा काम चल जाए, एक तो बात ये, क्योंकि कुछ लोग तो खाने के लिए जीते हैं, कुछ लोग जीने के लिए खाते हैं। यानी कुछ लोगों को तो हर टाइम या पूरा दिन में चार पाँच छः बार मुंह चलता ही रहता है। कुछ लोग इतना ही खाते हैं कि शरीर का काम चल गया, ठीक है, अब हम आध्यात्मिक विकास करेंगे। और होता है ये कि जितना अधिक खाएंगे उतना हम पृथ्वी तत्व से जुड़ेंगे, उतना भौतिकता से जुड़ेंगे, और जितना कम खाएंगे खाएंगे जितना हल्का खाएंगे उतना आध्यात्मिकता से जुड़ेंगे, उतना पवित्र होंगे हम। तो कोशिश करें कि हम हल्का आहार लें, क्योंकि ज़्यादा खाने से क्या नुकसान होता है। एक कहावत है, वो कहावत ये है कि जितना हम खाते हैं उससे आधे से कम से हमारा पेट भरता है, और उसके आधे से अधिक से डॉक्टर्स का और मेडिकल स्टोर वालों का पेट भरता है। यानी जो हमारा एक्सेसिव डाइट है, जो ज़्यादा खाना होता है, वो हमें बीमार करता है, और जब बीमारी होती है वो फिर बीमारी का उसका जो धन है वो हमारा खर्च होता है दवाइयों में, डॉक्टर में, मेडिकल स्टोर में। तो हल्का खाएं, कम खाएं, और तभी जाके स्वस्थ रह पाएंगे, तभी जाके AUTOPHAGY जो है वो होता है वो पूरी तरह से हमारे शरीर, हमारे जीवन में पालन हो सकता है। तो प्लीज़ कोशिश करें आज से कि खाने के लिए ना जिएं, जीने के लिए खाएं। हल्का खाएं, पाचन बहुत अच्छा रहेगा। हल्का खाएं, पेट हल्का रहेगा। हल्का खाएं, नींद नींद आपको कम, नींद थोड़ी सी कम हो जाएगी, अच्छा लगेगा। और उसके साथ साथ जो समय बचे उसको प्रभु की अर्चन में या शास्त्रों के अध्ययन में या समाज की सेवा में या अन्य किसी अच्छे काम में जीवन को लगाएं, तो हमारे जीवन का सदुपयोग होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें। Thank you very much.